हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की प्रमुख झीलों को लेकर कुछ और महत्वपूर्ण सवाल, जिसका कई पार्ट हम पहले भी कर चुके हैं। आज भी यहाँ पे हम कुछ महत्वपूर्ण सवालों पे बातचीत करेंगे, तो आइए स्टार्ट कर लिया जाए। पहला सवाल है, कर्ण झील आप कहाँ पर देखते हैं? तो आपकी जो कर्ण झील है इसे आप हरियाणा में देखते हैं। कहाँ पे देखते हैं? हरियाणा में देखते हैं। बेहद महत्वपूर्ण सवाल ये भी है। अगला सवाल रहेगा, रेड हिल्स झील आप कहाँ पर देखते हैं? तो आप आपकी जो रेड हिल्स झील है इसे आप तमिलनाडु में देखते हैं। अगला महत्वपूर्ण सवाल रहेगा, परशुराम झील आप कौन से राज्य में देखते हैं? तो परशुराम झील आपको अरुणाचल प्रदेश में दिखाई पड़ती है। अगला महत्वपूर्ण सवाल है, तुलसी झील आप कौन से राज्य में देखते हैं? तो तुलसी झील आप महाराष्ट्र में देखते हैं, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सांभर झील आप कौन से राज्य में देखते हैं? तो सांभर झील आप राजस्थान में देखते हैं, ध्यान रखिएगा। आपका पुष्कर झील आप कौन से राज्य में देखते हैं? तो पुष्कर झील आप राजस्थान में देखते हैं, इसे आप याद रखिएगा। रूपकुंड कौन से राज्य में स्थित माना जाता है? रूपकुंड के बारे में बात करेंगे तो ये उत्तराखंड से संबंधित है। हुसैन सागर किस राज्य में स्थित है? हुसैन सागर झील आपको तेलंगाना में दिखाई पड़ेगी, इसे भी याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल रहेगा, गुरडोंगमार झील आप कहां पर स्थित मानते हैं? तो इसका जवाब हो जाएगा, इसे आप सिक्किम में स्थित मानते हैं। अगला महत्वपूर्ण सवाल है, रोपड़ झील कहाँ स्थित मानी जाती है? तो रोपड़ झील आप पंजाब में स्थित मानते हैं, इसे ध्यान रखिएगा। एमराल्ड झील कहाँ स्थित मानी जाती है? तो एमराल्ड झील आप तमिलनाडु में देखते हैं। अगला महत्वपूर्ण सवाल है, रविंद्र सरोवर आप कहाँ पर स्थित मानते हैं? तो आपका ये जो रविंद्र सरोवर है इसे आप पश्चिम बंगाल में स्थित मानते हैं। नेक्स्ट आइए, रुद्रसागर झील कहाँ स्थित है? आपका जो रुद्रसागर झील है उसे आप त्रिपुरा में देखते हैं। आगे बढ़ेंगे, अगला महत्वपूर्ण सवाल है, घोरा कटोरा झील आप कहाँ पर स्थित मानते हैं? तो ये जो आपकी झील है इसे आप बिहार में देखते हैं। अगला सवाल है, नैनीताल झील कहाँ पर स्थित मानी जाती है? तो नैनीताल झील उत्तराखंड में आप स्थित मानते हैं, ठीक है। अगला सवाल है, नारायण सरोवर झील आप कहाँ पर स्थित मानते हैं? नारायण सरोवर झील आप गुजरात में स्थित मानते हैं। चलिए, ब्रह्मा सरोवर कहाँ पर स्थित है? ब्रह्मा सरोवर आप हरियाणा में स्थित मानते हैं, इसे आप याद रखिएगा। चलिए, ब्लू बर्ड झील आप कहाँ पर स्थित मानते हैं? ब्लू बर्ड झील के बारे में बात करेंगे, ये आप हरियाणा में स्थित मानते हैं, इसे आप याद रखिएगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए, गोविंद सागर झील कहाँ पर स्थित है? तो गोविंद सागर झील आप हिमाचल प्रदेश में स्थित मानते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए, आगे बढ़ेंगे, शेषनाग झील कहाँ पर स्थित है? शेषनाग झील आप जम्मू कश्मीर में स्थित मानते हैं। लाखा बंजारा झील आप कहाँ पर स्थित मानते हैं? तो लाखा बंजारा झील आप मध्य प्रदेश में स्थित मानते हैं। ठीक है, अगला सवाल रहेगा, पवई झील आप कहाँ पर स्थित मानते हैं? पवई झील आप महाराष्ट्र में स्थित मानते हैं। आगे बढ़ेंगे, हरिके झील आप कौन से राज्य में स्थित मानते हैं? तो हरिके झील आप पंजाब में स्थित मानते हैं, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ेंगे, अगला सवाल है, मानसागर झील कौन से राज्य में है? तो आपका मानसागर झील राजस्थान में है, आप याद रखिएगा। अगला सवाल है, पाखल झील कहाँ पर स्थित है? तो आपकी पाखल झील आप तेलंगाना में देखते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, मिरिक झील आप कहाँ पर देखते हैं? तो ये मिरिक झील पश्चिम बंगाल में स्थित मानी जाती है। चलिए, भीमताल झील कहाँ पर स्थित है? तो आपकी भीमताल झील उत्तराखंड में स्थित मानी जाती है। अगला सवाल है, सोलावरम झील कहाँ पर स्थित है? तो ये तमिलनाडु में स्थित मानी जाती है। मानसर झील आप कहाँ पर स्थित मानते हैं? मानसर झील आप जम्मू और कश्मीर में स्थित मानते हैं, आप इसे याद रखिएगा। अगला महत्वपूर्ण सवाल रहेगा कि दामोदर कुंड कहाँ पर स्थित माना जाता है? तो आपका दामोदर कुंड आप गुजरात में स्थित मानते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला सवाल है, पुलीकट झील आप कहाँ पर देखते हैं? तो आपकी पुलीकट झील आपको आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में दिखाई पड़ेगी, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला महत्वपूर्ण सवाल रहेगा, आप ये कांजली झील कहाँ पर देखते हैं? तो कांजली झील पंजाब से संबंधित मानेंगे आप, ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूरी है। क्लियर? आप ये लोकटक झील कहाँ पर स्थित मानते हैं? तो लोकटक झील आप मणिपुर में स्थित मानते हैं, आप इसे याद रखिएगा। अगला सवाल है, मानसबल झील आप कहाँ पर स्थित मानते हैं? तो ये आप जम्मू और कश्मीर में देखते हैं, आप इसे भी याद रखिए। अगला सवाल है, सोनबील झील आप कहाँ पर देखते हैं? तो इसे आप आसाम में देखते हैं, ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है, अगर आपने अभी तक अनअकैडमी ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। 27 तारीख को आपका बहुत बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट होना है, जहां पे आप बहुत सारे आकर्षक उपहार जीत सकते हैं। ये टेस्ट आपके एग्जाम के पैटर्न पे होगा, जैसा आपका एग्जाम होता है ठीक वैसे ही आपका टेस्ट होगा, और यहाँ पे जैसी आपकी रैंक आती है वैसे उपहार आपको यहाँ पर जीतने का अवसर मिलेगा। तो बहुत सारे विद्यार्थी हैं जिनको यहाँ पे उपहार मिलेगा। अगर आपकी पहली रैंक आएगी तो आपको लैपटॉप, अगर आपकी रैंक 2 से 6 के बीच में आएगी तो स्मार्टफोन, 300 ऐसे विनर्स होंगे जिनको 1000 वाउचर, 1000 के मतलब गिफ्ट वाउचर दिए जाएंगे, और 400 विनर को स्कॉलरशिप मिलेगा। 7 से 16 वाले रैंक को आपको एयरपॉड्स दिए जाएंगे। तो बहुत आकर्षक उपहार यहाँ पर आपके लिए उपलब्ध है, ध्यान रखिएगा। और बाकी अगर आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करते हैं तो आपको टॉप एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा और आने वाले सारे बैच आप ज्वाइन कर पाएंगे। अगर आप चाहें तो आप एसएससी और रेलवे का कॉम्बो भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए बहुत सारे आकर्षक उपहार आपको मिलेंगे। ठीक है, आपको कोड यूज करना है दीपक सिंह वाई टी टेन और जुड़ जाना है अनअकैडमी प्लस पे और चीज़ों का लाभ उठाना है। हर एक चीज़ को विस्तार में पढ़ने के लिए आपको प्लस पे आना जरूरी है। चलिए, तो ये सारे काम आप लोग जरूर कर लें और टेस्ट देना बिल्कुल ना भूलें 27 फरवरी को। हम जल्द मिलेंगे किसी नए वीडियो को लेकर कुछ नए टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।